Class 12 की बुक Indian economic development जो कि economics सिलेबस का पार्ट है, उसमें से employment चैप्टर का पार्ट टू लेकर के आया हूँ आपके लिए। और पार्ट वन पहले मैं फिनिश कर चुका हूँ और उसमें मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कराए थे। चलिए तो अगेन बहुत इजी लैंग्वेज में शुरू करते हैं पार्ट टू को और एक बार नजर डालते हैं कि पार्ट वन में हमने क्या कुछ कंप्लीट किया था। What is work हमने बात की कि कार्य क्या है, श्रम क्या है, labour force क्या है, work force क्या है, इनके बारे में बात की। रीजन के अकॉर्डिंग और सेक्टर्स के अकॉर्डिंग भाई कितने कितने लोग कहाँ कहाँ काम कर रहे हैं, इन सब के बारे में बात की थी पार्ट वन में। अब हम पार्ट टू को शुरू करते हैं और पार्ट टू में हम बात करेंगे सबसे पहले कि employment जो है उसका क्या होता है, ग्रोथ रेट, कि employment बढ़ कितनी तेजी से रहा है। इससे पहले इकोनॉमिक ग्रोथ भी आप स्टडी कर चुके हैं मैक्रो economics के कुछ चैप्टर्स में कि भाई इकोनॉमिक ग्रोथ को हम कैसे डिफाइन करते हैं, बेसिकली जीडीपी का इंक्रीज होना। तो यहां हम बात कर रहे हैं क्या ये दोनों रिलेटेड हैं आपस में, जीडीपी की इंक्रीज होना यानी इकोनॉमिक ग्रोथ होना और employment रेट का बढ़ना, क्या इनमें आपस में कोई रिलेशन है क्या? और अगर है रिलेशन तो कौन किसको कैसे, यानी एक की वजह से दूसरा बढ़ता है या घट रहा है, क्या इनके आपस में कोई रिलेशन है क्या, इसको स्टडी करेंगे। हम यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं भाई इकोनॉमिक ग्रोथ की। मैं आपको ऑलरेडी वैसे कह चुका हूं कि भाई ये मैक्रो में पढ़ लिया है हमने, फिर भी एक बार यहाँ रिव्यू के लिए डाल दिया मैंने कि increase in the quantity of goods and services produced in an economy. ये फर्स्ट वीडियो जो थी, फर्स्ट पार्ट जो था, वहां भी मैंने एक्सप्लेन करा था कि जीडीपी, पर्टिकुलरली रियल जीडीपी जो होता है यानी वास्तविक जीडीपी जो होता है वो निरंतर रूप से अगर बढ़ता चला जाता है तो हम कहते हैं भाई इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, और हो भी रही है भारत में। भारत में अगर हम देखें तो 1990 के बाद से काफी तेजी से भारत में जीडीपी जो है वो बढ़ा है। आज भी अगर हम देखें वर्ष ये जो 2020 और 21 के अगर हम आंकड़े देखें, इसमें थोड़ी गिरावट है, ठीक है, कोविड की वजह से, अदरवाइज सात परसेंट, आठ परसेंट, छह परसेंट इतने के आसपास हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ हर साल रहती ही है। अब बात करते हैं jobless growth की, कि jobless growth क्या हुई है। देखिए हमारा क्या है, जीडीपी बढ़ रहा है हर साल, मैंने कहा कि छह, सात, आठ परसेंट के लगभग की हमारी ग्रोथ हो ही जाती है जीडीपी में, तो दैट मीन्स इकोनॉमिक ग्रोथ तो हो रही है हमारी, पर क्या employment बढ़ रहा है? अगर लोगों को रोजगार मिल रहा है, ज्यादा से ज्यादा रोजगार मिल रहा है, रोजगार के अवसर बढ़ रहे हैं बहुत तेजी से, ग्रोथ के साथ साथ employment की अपॉर्चुनिटी भी बढ़ रही है, तो हम कहेंगे कि हाँ ठीक है, जॉब भी बढ़ रही है, ग्रोथ भी हो रही है। लेकिन अगर employment के चांसेस नहीं बढ़ रहे हैं, यानी कि situation when the economy is able to produce more goods and services, able to produce more goods and services मतलब यानी इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, but without a proportionate increase in employment opportunity, किसके बिना? कि एक अनुपातिक यानी समान अनुपात में, सेम प्रोपोर्शन में जॉब्स में इंक्रीज नहीं हो रहा है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी इंक्रीज नहीं हो रही है। अगर एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हुए बिना अगर इकोनॉमिक ग्रोथ हो जाती है तो उसको हम कहते हैं jobless growth. याद कर लेना इस डेफिनेशन को अच्छे से, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसलिए लाया हूं। यूजुअली मैं डेफिनेशन वैसे लाता नहीं हूं कभी स्लाइड्स में। चलिए अब यहाँ पे इस डाटा को देखिए, ये आपको कई जगह मिल जाएगा इस पे बेस्ड क्वेश्चन। इसमें मैं भी क्वेश्चंस करा चुका हूँ, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, डेटा इंटरप्रिटेशन की प्रैक्टिस की एक क्वेश्चंस की एक वीडियो है मेरी, वो बल्कि वीडियो क्या मैंने वो आपको लाइव स्ट्रीमिंग कराई थी, तो उसमें भी मैंने इसको यूज़ किया था, और ये सैंपल पेपर में भी है यूज्ड, ये जो सीबीएसई का सैंपल पेपर है उसमें भी यूज़ हुआ है ये ग्राफ। यहाँ पे आप देखिए कि लाइट कलर जो है उससे जीडीपी दिखाया, तो जीडीपी आपने देखा कि ये ऐसे करके ऐसे करके ऐसे बढ़ रहा है। डार्क कलर की लाइन से एम्प्लॉयमेंट दिखाया, ये देखिए ये नीचे वाली लाइन, ये नीचे वाली लाइन बढ़ी घटी बढ़ी जो भी हुआ, लेकिन इस ऊपर वाली लाइन को कहीं भी इसने इंटरसेक्ट नहीं किया, कहीं भी काटा नहीं इसको। तो दैट मीन्स यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 1951 से 2012 के बीच में भारत में एक भी बार ऐसा नहीं हुआ कि जबकि जीडीपी की ग्रोथ रेट और एम्प्लॉयमेंट की ग्रोथ रेट बराबर हुई हो, या फिर एम्प्लॉयमेंट की ग्रोथ रेट जीडीपी की ग्रोथ रेट से ज्यादा हुई हो। ऐसा कहीं आप एक बार भी इसमें नहीं देख पाएंगे। तो इस पूरी पिक्चर को देख के ये हमें आइडिया हो रहा है, और खास तौर पे यहाँ देखिए हम जितना हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं आगे के वर्षों में, तो ये जो गैप है ये बढ़ रहा है। एक ये वर्ष आया था 1961 से 66 का ये दौर है, इसमें ये गैप बहुत कम हुआ, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कि एम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ा यहाँ तक और हमारी ग्रोथ जो है वो थोड़ी घटी, तो ये गैप थोड़ा कम हो गया। फिर ये गैप बढ़ा, यहाँ पे देखिए काफी बढ़ गया, फिर ये थोड़ा कम हुआ, फिर बढ़ा, और यहाँ पे देखिए 2005-10 में, वर्ष 2005-10 में तो ये गैप कितना ज्यादा हो गया। तो ये जो बढ़ रहा है इससे हमें पता चल रहा है कि भारत में इकोनॉमिक ग्रोथ तो हो रही है भाई, ग्रोथ का तो चार्ट जो है, जो ग्रोथ का जो ये लाइन ग्राफ है ये तो ऊपर की तरफ जा रहा है काफी तेजी से, लेकिन ये जो एम्प्लॉयमेंट का है ये देख सकते हैं आप, इसमें एम्प्लॉयमेंट में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई, कोई इंक्रीज नहीं हुआ है एम्प्लॉयमेंट रेट में, एम्प्लॉयमेंट के ग्रोथ रेट में। तो यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं कि थोड़ा बहुत आंशिक रूप से बढ़ा, फिर घट गया, फिर थोड़ा बढ़ा, फिर घट गया, फिर थोड़ा बढ़ा। तो ऑलमोस्ट आज़ादी के टाइम पे उससे दस एक साल बाद देखिए यहाँ पे 2.03 है, यहाँ पे 2.28 है, या 1.12 है। तो ये इसमें थोड़ी बहुत गिरावट भी आई है, इंक्रीज तो ये होना दूर की बात है। तो ये बहुत ज़्यादा ये लक्षण है jobless growth के।
अब growth and changing structure of employment ये क्या है, इसको देख लेते हैं कि it is necessary to know how the growth pattern of employment and GDP affected different sections of workforce. Workforce के अलग अलग सेक्शंस पे क्या प्रभाव डाला उसने, और development strategies in many countries have aimed at reducing the proportion of people depending on agriculture. ये एक फैक्ट है, कोई भी देश है वो ये मानता है कि डेवलपमेंट की जो प्रक्रिया, विकास की जो प्रक्रिया है, उसका ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है कि एग्रीकल्चर पे कितने लोग डिपेंड हैं, कितने लोग वहाँ पे employment पा रहे हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, वो धीरे धीरे घटता है। लोग एग्रीकल्चर से शिफ्ट होके कहाँ जाते हैं, इंडस्ट्रीज पे जाते हैं, फिर इंडस्ट्रीज से कहाँ जाते हैं, टर्शरी सेक्टर यानी सर्विसेज पे जाते हैं। ऐसा मोस्टली कंट्रीज में होता है। इंडिया के केस में हालाँकि इतना ज़्यादा ये नहीं हो पाया है, पर हुआ यहाँ पे भी है। डाटा देखेंगे आपको आइडिया हो जाएगा। देखिए डाटा यहाँ पे, प्राइमरी सेक्टर जिसे हम एग्रीकल्चर सेक्टर भी मान लेते हैं, सेकेंडरी और सर्विसेज सेक्टर, 1972-73 से लेकर के 2017-18 तक का डेटा है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में पहले 74.3% लोग employment पा रहे थे, रोजगार मिलता था इतने लोगों को, ये घट गया और रिसेंट ईयर में ये 44.6 रह गया, बस इतने परसेंट रह गया। सर्विसेज सेक्टर में ये इंक्रीज हो गया, 14.8 था कभी ये उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में, सिर्फ 14.8% लोग सर्विसेज सेक्टर में, सेवा क्षेत्र में काम करते थे, जो कि आज की डेट में 31% लोग करते हैं। इंडस्ट्रीज का भी इंक्रीज हुआ है, 10.9 से लेकर 24.4 हुआ है, लेकिन भारत में बहुत डेवलप्ड कंट्रीज में से एक कंट्री नहीं है हम, लेकिन फिर भी हम देखें इंडस्ट्रीज का इतना शेयर नहीं बढ़ा जितना कि सर्विसेज का शेयर बढ़ गया है। तो थोड़ा सा ये मतलब जो नॉर्मल ट्रेंड है उससे डिफरेंट है, पर फिर भी काफी हद तक आप देख सकते हैं कि एग्रीकल्चर का कम हुआ है, इंडस्ट्रीज का बढ़ा है और सर्विसेज का भी बढ़ा है। और डेटा हम ध्यान से देखें अगर, तो यहां हम पाते हैं स्टेटस वाइज। पिछली जो वीडियो थी पार्ट वन जो था, उसमें मैंने बताया था कि जितने workers होते हैं उनको तीन कैटेगरी में हम डिवाइड कर लेते हैं। self employed होते हैं, रेगुलर सैलरी वाले होते हैं जो ऑफिसेज में या गवर्नमेंट जॉब जिनकी होती है, और कैजुअल वेज लेबर होते हैं जो मजदूर होते हैं, बेसिकली दिहाड़ी मजदूर जो होते हैं। अगर 72 73 से 2017-18 के आंकड़ों पे हम गौर करें तो हम देखते हैं कि self employed घट गए, लेकिन कैजुअल वेज लेबर बढ़ गई है। अब समस्या यही है क्या, और बल्कि ये बीच में तो आप देखें ये 32% तक भी पहुँच गई, लगभग 30% तक, अब थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है। तो कैजुअल वेज लेबर का बढ़ना जो है एक बहुत अच्छा संकेत नहीं है। उसका रीजन क्या है? एक्चुअली कैजुअल वेज लेबर जो है उसमें जो स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ है वो कम है, छुट्टियाँ मिलती नहीं, काम ऐसी सर्कमस्टेंसेस में करना पड़ता है जो बहुत खतरनाक सर्कमस्टेंसेस होती हैं। बीमार हो जाएँ तो इलाज का पैसा नहीं मिलता, पेंशन नहीं मिलती, जो महिलाएँ उनको मैटरनिटी बेनिफिट्स नहीं मिलते, तो कई तरह के नुकसान हैं इसमें। तो ऐसा कैजुअल वेज अगर ये ले, ये वाली लेबर अगर इंक्रीज हो रही है, इनका शेयर अगर बढ़ रहा है, तो दैट मीन्स कि ऐसी पॉपुलेशन जो ऐसा काम कर रही है जिसमें कि जॉब सिक्योरिटी ना हो, खतरा हो, वो ज़्यादा बढ़ रही है, जो कि एक अच्छा संकेत नहीं है। इसे हम कैजुअलाइजेशन ऑफ लेबर भी कहते हैं। देखिए यहाँ पे प्रोसेस ऑफ मूविंग फ्रॉम, ये डेफिनेशन है इसकी, from self employment and regular wage employment to casual labour is called casualisation. अगर हम दें आंकड़ों पे ध्यान तो लास्ट फोर डेकेड्स में क्या हुआ है कि self employment से कैजुअल लेबर पे ज्यादा लोग मूव कर गए हैं। और यही मैं अभी आपको बता रहा था कि मैटरनिटी बेनिफिट नहीं मिलता है महिलाओं को, भविष्य निधि नहीं मिलती है, पेंशन नहीं मिलती है, कई तरह के नुकसान है। मैंने कहा छुट्टियाँ भी प्रॉपर नहीं मिलती हैं, और जितने दिन काम करो, जितने घंटे काम करो, उतने दिन का पैसा मिलेगा। चलिए अब हम बात करते हैं workforce का क्लासिफिकेशन करते हैं दो भागों में। पहले workforce का हमने किया था टाइप ऑफ वर्क पे कि भाई self employed है, सैलरीड है, कैजुअल है, किस तरीके से। अब हम दो कैटेगरीज में, दो सेक्टर्स में इसको डिवाइड करेंगे। पहला सेक्टर है हमारा फॉर्मल सेक्टर, जिसे हम ऑर्गेनाइज्ड भी कहते हैं, यानी संगठित भी कहते हैं, और दूसरा सेक्टर है हमारा इनफॉर्मल, जिसे हम अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर कहते हैं। ये क्या है, अभी आप देखेंगे कि इनके ना कुछ कंडीशंस हैं, सेटिस्फाई हो जाए तो फॉर्मल है, सेटिस्फाई ना हो तो इनफॉर्मल है। फॉर्मल में क्या होता है, इनफॉर्मल में क्या होता है, ये भी अभी डिटेल में बता देता हूँ। पहले फॉर्मल की बात करते हैं। जो हमारा ऑर्गेनाइज सेक्टर है, जितनी गवर्नमेंट जॉब्स हैं, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं, उनमें काम करने वाले सारे लोग वो फॉर्मल एम्प्लॉय कहलाते हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर के एम्प्लॉय कहलाते हैं। ठीक है। अच्छा, प्राइवेट सेक्टर में है थोड़ा सा इशू। प्राइवेट सेक्टर में क्या है, कुछ लोग ऐसी एस्टेब्लिशमेंट्स में काम करते हैं जहाँ 10 या 10 से ज़्यादा लोग मतलब उन्होंने हायर कर रखे हों। तो ऐसी एस्टेब्लिशमेंट जहाँ 10 या 10 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं, वहाँ पे काम करने वाले सारे लोग क्या फॉर्मल एम्प्लॉय हैं। इनके ऊपर गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ लेबर लॉज फ्रेम करती है और वे सारे इनके ऊपर लागू होते हैं। और यहाँ जो एम्प्लॉयज होते हैं उनको इन लेबर लॉज से क्या होता है, थोड़ी प्रोटेक्शन मिलती है। लेबर लॉज जैसे काम के कितने घंटे होंगे, 8 घंटे होंगे, मिनिमम सैलरी कितनी होगी, 15,000 रुपये होगी, हफ्ते में एक छुट्टी होगी। तो ऐसे बहुत सारे नियम बना रखे हैं। फिर प्रोविडेंट फंड जो है, भविष्य निधि जिसे कहते हैं, वो भी कटेगा और बाद में मिलेगा वो इकट्ठा होकर के। तो कई तरह के बेनिफिट्स इनको मिल जाते हैं और लेबर लॉज की वजह से इनको प्रोटेक्शन मिलती है, इनका शोषण नहीं होता ज़्यादा। फिर worker जो है इस सेक्टर में सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट मिल जाते हैं, जैसे मैंने कहा पेंशन मिल जाएगी।
मेडिकल बेनिफिट्स मिल जाएंगे, मैटरनिटी लीव मिल जाएगी। तो ये सारी यहाँ पे जो कंडीशंस हैं ये क्या बनाती है फॉर्मल सेक्टर को। अगर ये जो हमने यहाँ देखा 10, अगर 10 से कम हो तो, अगर लेस देन 10 एम्प्लॉयज हैं तो फिर ये सारे के सारे बेचारे ये क्या हो जाएंगे, इनफॉर्मल सेक्टर में आ जाएंगे, अनऑर्गेनाइज सेक्टर जिसे हम कहते हैं वो हो जाएगा ये। तो फार्मर्स हैं, एग्रीकल्चर लेबर है, डेली वेज लेबर है, ये सब क्या है, ये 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 मजदूर, ये सब ये इसमें इस कैटेगरी में आते हैं। और ये लोग क्योंकि इनकी जो आय के स्रोत हैं वो स्थिर नहीं होते, और कुछ लोग ऐसे भी हैं मजदूर हैं तो बेहद कम उनकी कमाई है, कभी 2 दिन में एक बार कमाई हो गई, कभी हफ्ते में एक बार कमाई होगी, तो इनकी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, बुनियादी आवश्यकताएं, वो भी पूरी नहीं हो पाती। ऐसे बहुत से लोग तो स्लम्स में रहते हैं, झोंपड़ियों में रहते हैं, स्क्वाटर्स भी होते हैं इनमें से बहुत सारे, यानी कि कहीं भी कब्जा करके रहने लगे। आपने देखा होगा फ्लाईओवर के नीचे कुछ लोग रह रहे हैं, एक तरह का कब्जा है वो सरकारी जमीन पे, पर क्या करें, घर तो है नहीं उनके पास में, तो अनधिकृत कब्जा करके रहना उनकी मजबूरी है। नाले के किनारे रहने लगे, रेलवे ट्रैक के किनारे रहने लगे। और मैंने जो पॉवर्टी वाली वीडियो थी उसमें बताया था, यही तो लोग हैं जो पुअर हैं, और कौन है पुअर, कोई नए थोड़े ही आते हैं, ऐसे ही लोग पॉवर्टी की कैटेगरी में होते हैं कि ये सैनिटेशन की प्रॉब्लम है, इनको इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल रही, इनको वाटर सप्लाई नहीं मिल रही, और इनकी रेगुलर सैलरी नहीं है, तो जिसकी वजह से इनका क्या है, इनको 2 मील्स पर डे का भी चैलेंज रहता है, लिटरेसी रेट इनका पुअर रहता है। चलिए अब जो work force है कुछ उसका हम डेटा देख लेते हैं। मैंने कहा था फर्स्ट वीडियो में कि 473 मिलियन भारत की work force थी 2011-12 वर्ष में, ठीक है। इसमें से सिर्फ 30 मिलियन, 473 में से सिर्फ 30 मिलियन यानी 6% लोग ऐसे हैं जो फॉर्मल सेक्टर में हैं। और इस फॉर्मल सेक्टर में भी आप देखें 24 मिलियन क्या है, मेल, और 6 मिलियन, सिर्फ 6 मिलियन फीमेल हैं। तो आप देख सकते हो कि फॉर्मल सेक्टर में फीमेल का जो पार्टिसिपेशन है वो कितना कम है। और अगर हम इनफॉर्मल में भी देखें, भाई 30 तो इधर चले गए, बाकी के 443 वो यहाँ पे आ गए। उन 443 में से भी 310 ये पुरुष और 133 महिलाएं, यानी महिलाओं की भागीदारी यहाँ पे भी बेहद कम है।
Subscribe the channel and press the notification button.
Informalisation एक नया कॉन्सेप्ट डेवलप हो रहा है। पिछले अगर 6-7 दशकों का हम ट्रेंड देखें तो इंडिया में जो मेजर जो employment क्रिएट हुआ है, रोजगार की जो संभावनाएं यहाँ पे पैदा हुई हैं, वो इनफॉर्मल सेक्टर में ज़्यादा हुई हैं। यानी कि ऐसे जैसे कैजुअल लेबर हम कह दें या फिर self employment में देख लें, जो रेगुलर सैलरीड employment है उसमें उतना employment जनरेट नहीं हुआ है पिछले कुछ दशकों में। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, informalisation हो रहा है workforce का। बेसिकली हम इसको कैसे डिफाइन करते हैं कि जब workforce में इनफॉर्मल सेक्टर जो है उसका जो शेयर है वो बढ़ जाए तो उसको हम कहते हैं informalisation कह देते हैं, यानी कि अनौपचारिकरण कह देते हैं इसको हम कार्यबल का।
तो इसकी अपनी समस्या है, क्योंकि आपने देखा कि इनफॉर्मल सेक्टर जो है वो अपने साथ में कई समस्याएं लेके आता है। कैसे? तो इसमें समस्याएं क्या है बेसिकली कि इनफॉर्मल सेक्टर में जॉब सिक्योरिटी नहीं होती। बात करें हेल्थ की तो बड़ा हेल्थ का हैजार्ड रहता है, ऐसी बैड कंडीशंस में जॉब करनी पड़ती है लोगों को। तो वो सारी समस्याएं जो इनफॉर्मल सेक्टर की हैं वही सारी की सारी समस्याएं informalisation यानी अनौपचारिकरण के कारण भी वो पैदा होती हैं। तो इसको हम देखते हैं कि ये बहुत अच्छा ट्रेंड नहीं है किसी भी कंट्री के लिए। फिर चलिए अब बात कर रहे हैं कि भाई unemployment क्या है, बेरोजगारी। ये बात ऐसी है कि हर बच्चा जानता है बेरोजगारी के बारे में, तो मैं बहुत ज्यादा डिटेल में इस पर डिस्कशन नहीं कर रहा। सब जानते हैं बेरोजगारी क्या है, कितने तरह की होती है, लेकिन फिर भी class 12 के लेवल पे जो ये चैप्टर है employment का, उसमें कितना आपको स्टडी करना है, क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो मेजर पॉइंट्स हैं जहां से क्वेश्चन बनते हैं, वो मैं डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ। सबसे पहली बात तो ये कि बेरोजगारी को हम डिफाइन क्या करें, कैसे। तो ये क्या है, labour force का वो पार्ट है, श्रम शक्ति का वो पार्ट है जो काम करना चाहता है यानी विलिंग है, और वो जो प्रीवेलिंग वेज रेट है यानी जो अभी फिलहाल जो मजदूरी दर है प्रचलित, उस पर काम करना चाहता है, लेकिन काम मिल नहीं रहा है उसको। वो काम करना तो चाहता है लेकिन मिल नहीं पा रहा, और रोज ढूंढता है, काम के लिए निकलता है वो घर से, यानी कि सर्चिंग, लुकिंग फॉर वर्क, ये कंडीशन है इसमें। The person is looking for work लेकिन उसको मिल नहीं पा रहा है। और इकोनॉमिस्ट जो है इसको कैसे डिफाइन करते हैं कि अगर आधे घंटे, और इकोनॉमिस्ट इसको कैसे डिफाइन करते हैं कि अगर एक आधे दिन में एक घंटे का भी काम ना मिले, यानी हाफ डे में वन आवर का भी अगर किसी को काम नहीं मिल रहा, तो हम कह देंगे अनएम्प्लॉयड है वो पर्सन। लेकिन employment में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि जो लोग सपोर्टिंग रोल भी प्ले कर रहे हैं ना, वो भी employed माने जाते हैं। तो कोई थोड़ा सा भी काम कर रहा है, एक घंटे का भी काम किसी को मिल रहा है, उसको भी हम इंक्लूड कर लेते हैं। जरूरी नहीं कि फुल टाइम worker होगा तो ही हम उसको employed में इंक्लूड करेंगे। चलिए रीजंस क्या है unemployment के, वो थोड़ा सा देख लेते हैं। ये इस पर क्वेश्चन बन जाता है कि what are the main causes of unemployment in India. तो अगर हम वैसे नॉर्मली बात करें, unemployment के रीजन कई तरह के हो सकते हैं भाई, लेकिन हम यहाँ पे इंडिया स्पेसिफिक बात कर रहे हैं। तो slow rate of economic growth, भाई अमेरिका में अगर हम बात करें कि unemployment के रीजन क्या है, वहां के हो सकता है डिफरेंट हो, लेकिन इंडिया के लिए क्या है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, जनसंख्या विस्फोट। ये इंडिया में है ना। अगर हम देखें कि इंडिया की जो पॉपुलेशन है 100 करोड़ बढ़ चुकी है जब देश आजाद हुआ तब से अब तक, तो इतने सारे लोग जो हैं उनके लिए employment जनरेट करना कोई इजी काम है क्या? तो इतने सारे लोग अगर यहाँ पे जनसंख्या हमारी बढ़ रही है तो नेचुरली कुछ unemployment भी यहाँ पे आएगा, कुछ लोगों को काम नहीं भी मिल पाएगा। इकोनॉमिक ग्रोथ रेट हमारी वैसे भी अगर हम देखें 1990 के दशक तक कोई खास नहीं थी हमारी, उसके बाद ही थोड़ी इकोनॉमिक ग्रोथ रेट जो हमारी वो थोड़ी फास्ट हुई है। तो इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है वो भी इतना ज्यादा हमारा ग्रो नहीं कर पाया। उसके न होने के कारण क्या हुआ कि ज्यादातर लोग आज भी एग्रीकल्चर में लगे हुए हैं। और एग्रीकल्चर में समस्या क्या आती है कि एग्रीकल्चर में देखने को तो सब लगते हैं कि उनको सबको काम मिल रहा है, सबके सब जो है रोजगार में है, कोई बेरोजगार नहीं है, लेकिन वहां एक अलग तरह की छुपी हुई बेरोजगारी होती है, दिखती नहीं है।
जरूरत है दो लोगों की, लगे हुए हैं चार लोग काम करने के लिए। तो ये समस्या है। फॉल्टी प्लानिंग, गवर्नमेंट की जो प्लानिंग है इंडिया की कंडीशंस के अकॉर्डिंग है नहीं कि बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगा दो, मैकेनाइजेशन कर दो, मशीनें लगा दो, पता चल रहा है उसने एक मशीन ने पचास लोगों को रिप्लेस कर दिया, तो फायदा क्या हुआ? हमारे देश को चाहिए माइक्रो यानी सूक्ष्म जो उद्योग होते हैं ना, लघु उद्योग होते हैं जिनको स्मॉल कहते हैं, ऐसी स्मॉल इंडस्ट्रीज की, माइक्रो इंडस्ट्रीज की, माइक्रो इंडस्ट्रीज की जरूरत है हमारे देश में। तो अगर हम बड़ी इंडस्ट्रीज को लगा रहे हैं, कंप्यूटराइज कर रहे हैं हर चीज को, तो वो कह सकते हैं यार वो तो unemployment जनरेट करेगा फिर। तो ऐसी समस्याएँ हैं। एग्रीकल्चर की हालत वैसी खराब है, ग्रोथ होती नहीं एग्रीकल्चर में, जरूरत से ज्यादा लोग उस पर डिपेंड कर रहे हैं, और एग्रीकल्चर की हालत खराब है, ज्यादा लोग उस पर डिपेंड कर रहे हैं, तो उन लोगों की भी तो हालत खराब होगी जो उस पर डिपेंड कर रहे हैं, तो unemployment होगा उनका, वो डायरेक्टली दिखता नहीं है, वो अलग तरह का employment होगा, तो वो अलग तरह का unemployment होगा जो अभी मैं जिसके बारे में बात करूंगा। फिर नेक्स्ट है डिफेक्टिव एजुकेशन सिस्टम। हमारे यहाँ जो पढ़ाई हो रही है ना स्कूलों में, ऐसी किताबें इस्तेमाल हो रही हैं, चाहे वो स्कूल की बात करें, ग्रेजुएशन की बात करें, ऐसे ऐसे कोर्सेज हैं, ऐसी ऐसी सब्जेक्ट पढ़ाए जा रहे हैं जिनका एक्चुअल में जब हम जॉब के लिए जाते हैं वहां कोई रोल नहीं है यार। जब जॉब के लिए जाते हैं, इंटरव्यू के लिए जाते हैं, वहां जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो लोग जो चाहते हैं अपने एम्प्लॉय में कि किस तरह की क्वालिटी उनके अंदर हो, किस तरह काम करना उनको आता हो, तो वो बच्चा पढ़ के ही नहीं आया उस तरह की कोई चीज। तो वोकेशनलाइजेशन जो है उस तरह की एजुकेशन को काफी कहा जा रहा है कि भाई वोकेशनल एजुकेशन दो ना, लोगों को छोटी छोटी मशीन चलानी आती हो ताकि उनको नौकरी तो मिल जाए, रोजगार तो मिल जाए। है करने को तो आप ग्रेजुएट बना दो, किसी को पोस्ट ग्रेजुएट बना दो, आता उसे कुछ है नहीं। आप उसको ऐसे ऐसे कंप्यूटर साइंस में ऐसे कोर्स पढ़ा देते हो ग्रेजुएशन लेवल पे कि वो एक्चुअल में मार्केट में पिछले पांच साल पहले ही वो मार्केट में यूज होने बंद हो गए, तो सारी वेस्टेज ही तो है वो टाइम की। तो यहाँ पे देखो एनएसएसओ करता है इस काम को। एनएसएसओ क्या करता है? डेटा कलेक्ट करता है unemployment और employment के लिए। पांच साल में एनएसएसओ एक बार सर्वे करता है। एनएसएसओ क्या है? नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय, ये है एनएसएसओ। तो यहां पे आप देखो कि ये क्या करता है, डेटा कलेक्ट करता है और उस डेटा के बेस पे हम अनुमान लगाते हैं कि देश में बेरोजगारी की दर कितनी चल रही है फिलहाल। अगर बेरोजगारी के और हम देखें कि और कहां कहां से हमें आंकड़े मिलते हैं, तो सेंसस की रिपोर्ट दस साल में क्या होता है, सेंसस होता है जिसको हम कहते हैं डेकेडल सेंसस, वहां से पता चल जाता है मोटे मोटे से आंकड़े, लेकिन डिटेल रिपोर्ट हमें ये एनएसएसओ का जो सर्वे इसी से मिलती है, नंबर टू पे जो लिखा है। फिर नंबर थ्री पे है data of registration with employment exchange. मैंने आपको बताया था फर्स्ट वीडियो में कि employment एक्सचेंज होते हैं और उन employment एक्सचेंज में क्या है, सारे जो बेरोजगार होते हैं, चाहे टेंथ के बाद ट्वेल्थ करने के बाद, जितनी भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसके बाद में आप वहां पे रजिस्ट्रेशन करा देते हैं कि सर मुझे नौकरी की जरूरत है, मेरा नाम लिख लीजिए, ये मेरी क्वालिफिकेशन है, ये मैंने पढ़ाई करी है, ये सारे कोर्स मैंने करे, ये भाषाएं मेरे को आती है, सर मेरे लायक कोई नौकरी हो तो मुझे बताना। तो उस जो रजिस्ट्रेशन का डाटा होता है उससे पता चलता है भाई कितने लोग बेरोजगार हैं, कितने लोग ऐसे हैं जो नौकरी ढूंढ रहे हैं। तो ये मेन रिपोर्ट्स हैं जिनसे पता चलता है कुछ कि कितना unemployment रेट चल रहा है और किस तरह का काम ढूंढा जा रहा है।
चलिए unemployment के बारे में अब और बात करते हैं कि भाई कितने तरह का है। पहला है खुली बेरोजगारी। खुली बेरोजगारी ये देखो शहरों में दिख रही है ये कि लोग क्या है, लेबर चौक पे जाते हैं रोज, जाके वहाँ बैठ जाते हैं सुबह ही सुबह और जाके बैठ जाते हैं रोज सुबह सुबह और छह बजे, सात बजे जाके बैठ जाते हैं, आठ बजे करीब कोई आया, मजदूर का काम उसे कराना था और वो मजदूर को ले गया तो काम मिल गया। कई बार ऐसा भी होता है, शाम हो जाती है बैठे बैठे कोई नहीं आया, बेचारे उठ करके अपने घर चले जाते हैं। तो ये खुली बेरोजगारी शहरों में ज़्यादा दिखाई देती है ये अर्बन एरियाज़ में और डायरेक्टली है ये नोटिसेबल। दूसरी क्या है, डिस्गाइज unemployment, प्रचंड बेरोजगारी, ये डायरेक्टली नहीं दिखाई देती इतनी आसानी से, लेकिन होती है। ये खेत देखो, इस खेत में ये यहाँ पे कितने दस बारह लोग लगे हुए हैं काम करने के लिए, इतने की ज़रूरत नहीं है, इतना बड़ा खेत नहीं है ये, तो यहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहे हैं लोग, उतने की ज़रूरत नहीं थी। ये देखो मजदूर हैं, एक दो आगे से धक्का लगा रहे हैं, एक दो पीछे से धक्का लगा रहे हैं। चांदनी चौक में चले जाओ आप दिल्ली में, ऐसे आपको कई सीन मिल जाएँगे। ये देखो ये कितने सारे लोग मिलकर के यहाँ पे मजदूरी कर रहे हैं, ये सड़क बना रहे हैं, क्या बिल्डिंग बना रहे हैं, कुछ कर रहे हैं ऐसा। तो इस तरह की बेरोजगारी होती है, डिस्गाइज्ड unemployment बोलते हैं, और ये इसमें जितने लोगों की आवश्यकता उससे ज्यादा काम कर रहे होते हैं। तो ये कहाँ मेनली तो ये एग्रीकल्चर सेक्टर में मिलती है, लेकिन ये सिटीज में भी मिल सकती है, ऐसा नहीं है कि सिटीज में होती ही नहीं है। थर्ड क्या है, seasonal unemployment, ये मेनली कहाँ एग्रीकल्चर में पाई जाती है। हुआ क्या, बुआई का सीजन आया, एक फसल बो दी, वो फसल की बुआई हो गई, बुआई के बाद में वो सारे मजदूर ये जो बैठे हुए ये हो गए फ्री, खेत में कोई काम नहीं, खेत का मालिक अब इनको बुला नहीं रहा, मजदूरी की जरूरत ही नहीं है उसको। तो ये लोग क्या करते हैं फिर, जो ऐसा सीजन आता है यानी बुआई और कटाई के बीच का सीजन आता है, जब कोई काम नहीं है खेत में, तो ये लोग शहर की तरफ चले जाते हैं, पलायन करते हैं। और ये जो पलायन होता है टेम्परेरी होता है, ठीक है, कुछ समय के लिए होता है। शहरों में मजदूरी करी, मजदूरी करने के बाद में फिर जो खेत में कटाई का सीजन आ गया या अगली बुआई का सीजन आ गया, कुछ भी मतलब जब लगा कि वापस खेतों में काम मिल सकता है अब, तो ये फिर गाँव की तरफ लौट जाते हैं। तो ना ये परमानेंटली शहर में रहने के लिए जाते और ना ही इनको गाँव में कोई परमानेंट employment मिल पाता है। तो ये कृषि क्षेत्र में पाई जाती है, मौसम चक्र के अनुसार होती है। अच्छा, गवर्नमेंट क्या कर रही है उसका हम देखते हैं यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दो तरह के हैं उसके, जो एफर्ट है या उसका जो इंपैक्ट है यानी प्रभाव और उसके प्रयास जो हैं उनकी अगर हम बात करें। गवर्नमेंट डायरेक्टली अगर कहे कि भाई सार्वजनिक उपक्रम जो होते हैं जिसको हम कहते हैं ना पीएसई, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज जो होती है, तो उसमें भर्ती कर दे, सरकारी महकमे हैं जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनमें भर्ती कर दे, employment जनरेट हो जाएगा उससे, डायरेक्टली हो जाएगा। और दूसरा तरीका है इनडायरेक्टली, गवर्नमेंट क्या करे, अपना प्रोडक्शन बढ़ा ले। प्रोडक्शन वो बढ़ाएगी तो डेफिनेटली सारी चीज गवर्नमेंट खुद तो प्रोड्यूस करती नहीं है, कुछ मशीन के पुर्जे, कोई रॉ मटेरियल, कहीं से कोई सर्विसेज सेवाएँ जो है कुछ कुछ इधर से खरीदेगी, हायर करेगी प्राइवेट सेक्टर से। तो गवर्नमेंट का प्रोडक्शन बढ़ने से क्या होगा कि जो प्राइवेट सेक्टर है वहाँ पे भी employment जनरेट होगा, तो इनडायरेक्ट इफेक्ट हो गया ये। डायरेक्ट का एक और भी हो सकता है, सरकारी महकमों में भर्ती करने के अलावा, जैसे मनरेगा की स्कीम है, सरकार मनरेगा में स्कीम लेकर के आती है तो उससे भी employment जनरेट हो जाता है, तो वो डायरेक्ट का एक एग्जाम्पल हो सकता है।
तो इस तरीके से आपने देखा कि भाई डायरेक्टली भी वो कर रही है और इनडायरेक्टली भी कर रही है, तो कोशिश तो कर रही है employment जनरेट करने की, लेकिन हमने ट्रेंड देखा है इंडिया में कि employment जनरेट उतनी तेजी से नहीं हो रहा है जितनी तेजी से हमारा आउटपुट बढ़ रहा है। तो jobless growth की प्रॉब्लम तो इंडिया में है ही, इसके लिए काफी गंभीर प्रयास करने की जरूरत है सरकार को। इस वीडियो में इतना ही। Employment का जो टॉपिक है वो फिनिश हो गया, सेकंड वीडियो थी, और employment के टॉपिक पे इतना आप पढ़ लेंगे मोर देन इनफ है, एग्जाम में आपके बढ़िया नंबर आएंगे। पढ़ते रहिए मेरे साथ में, नेक्स्ट टॉपिक बहुत जल्दी लेकर के आऊंगा। Thank you so much, bye bye, take care, keep studying.